नमस्कार साथियों, आज हम वीडियो के माध्यम से जानने की कोशिश करेंगे सिंधु घाटी सभ्यता। सिंधु घाटी सभ्यता आज से 5000 साल पुराना इतिहास माना जाता है। इसको बाद में किसी वीडियो में इसके इतिहास को पढ़ेंगे। लेकिन सिंधु घाटी सभ्यता के विस्तार का यदि हम अध्ययन करते हैं तो ज्ञात होता है कि उत्तर में जम्मू के अखनूर तक, दक्षिण में नर्मदा नदी के मुहाने तक, पश्चिम में बलूचिस्तान के मकरार मकरान तट तक और उत्तर पूर्व में मेरठ ज़िले तक, आलमगीर जगह का नाम है, वहाँ तक फैला हुआ था, विस्तारित था। यहाँ पर मकरान तट के बारे में कुछ जानकारी ले लेते हैं। भारतीय उपमहाद्वीप और ईरान के बीच का एक महत्वपूर्ण मार्ग गुजरता है, जिसको हम लोग मकरान तट के नाम से जानते हैं। ये मकरान तट पाकिस्तान के सिंध और बलूचिस्तान प्रांतों के दक्षिण भाग में, ईरान के मिस्तान और बलूचिस्तान प्रांत के दक्षिण भाग में अरब सागर से लगा हुआ एक शुष्क अर्ध रेगिस्तानी क्षेत्र है। इसी मकरान तट से होते हुए सिकंदर ने भारत पहुंचा था। चीनी तीर्थयात्री ह्वेन भी छठवीं शता सातवीं शताब्दी में गए तो लिखा, यहाँ हिंदू और बौद्ध बसे हुए थे। मकरान तट में तीर्थयात्री ह्वेन ने लिखा था कि हिंदू और बौद्ध इसी इसी मकरान तट पर बसे हुए थे। ये हिंगलाज माता का तीर्थ का तीर्थ स्थल है, जहाँ सबसे ज़्यादा वहाँ के जो स्थानीय लोग हैं इस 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 देवी की बहुत ही पूजा आराधना करते हैं। यदि हड़प्पा संस्कृति को हम देखते हैं, सुतका जेडोर, सोतका कोट, खेरिया कोट, जो मेसोपोटामिया तथा खाड़ी के साथ समुद्री बंदरगाह थे। सबसे बड़ी चीज़ है, इसको आपको याद रखना है। हड़प्पा संस्कृति में सुतका जेंडोर, सोतका कोट, खेरिया कोट, इसको मेसोपोटामिया तथा खाड़ी के साथ समुद्री बंदरगाह के रूप में चिन्हांकित किया गया है। सुतका जेटोर में ओमान के बर्तन मिले हैं, बहुत इम्पॉर्टेंट है, जहाँ पर आप आ, आ, उसको जो हम अवलोकन करेंगे चित्र के माध्यम से।
नदी के तट पर बसे चार सभ्यता को हम यहाँ पर प्रस्तुत कर रहे हैं। मेसोपोटामिया सभ्यता, जिसको डिग्रेस और यूफ्रेटस नदी के तट पर बसा हुआ है। मेसोपोटामिया पोटामिया सभ्यता डिग्रेस और यूफ्रेटस नदी के तट पर बसा हुआ है। मिस्र सभ्यता नील नदी के तट पर बसा हुआ है। सिंधु सभ्यता सिंधु नदी के तट पर बसा हुआ है। चीनी सभ्यता हुआंग हो पीली नदी के तट पर बसा हुआ है। ईरान के 2825 बीसी में पर्सियन सम्राट डेरियस फर्स्ट ने सिंधु क्षेत्र को जीतकर अपने साम्राज्य का एक प्रांत बनाया था। ये सबसे ईरान ईरान ईरानी जो कहते हैं हम लोग, 2825 बीसी में पर्सियन सम्राट डेरियस फर्स्ट ने सिंधु क्षेत्र को जीतकर अपने साम्राज्य का एक प्रांत बनाया था। अब हड़प्पा संस्कृति के बारे में आते हैं। जॉन मार्शल के अध्यक्षता में दयाराम साहनी ने इसकी खुदाई 1921 में की थी। पश्चिमी पंजाब में रावी के तट पर स्थित इस नगर के आसपास बस्तियों का कोई सबूत नहीं मिला है। यहाँ मजदूरों के आवास, उनके काम करने के चबूतरे, एक अन्नागार मिला हुआ है। यदि मोहनजोदड़ो के बारे में जानते हैं, सिंधु के तट पर लरकाना जिले में, जो वर्तमान में पाकिस्तान में है, सबसे बड़ी बस्ती थी। 1922 में आर डी बनर्जी ने इसका उत्खनन किया। यहाँ पर महास्नानगार या जलाशय, जलाशय के पास बरामदा था और श्रृंगार कक्ष भी प्राप्त हुआ है। यहाँ पर अन्नागार है। प्रसिद्ध पशुपति की आकृति वाली सुंदर मूर्ति है। तार पर ऊपर नीचे खिसकने वाली खिलौने, कांस्य नर्तंगी की अद्वितीय प्रतिमा, फिर सेलखड़ी का पुरुष धड़ मिले हैं जो दाढ़ी रखे हुए हैं, सुंदर नक्काशी के वस्त्र ढके हुए हैं, अर्धमुद्रित ओखे विचारमग्न मुद्रा को दर्शाती है, जो कभी वर्तमान में इसको हम शिव भी कह देते हैं या शिव पार्वती का रूप भी मान लेते हैं।
ये एक विचार है, केवल विचार के रूप में हम इसको कह सकते हैं, अन्यथा स्थिति में यहाँ पर जो स्वरूप दिखाई दे रहा है उस स्वरूप के हिसाब से ही आपको जो है चिंतन करना है। कालीबंगन गंगानगर जिले में घग्गर नदी के सूखे तल के आसपास स्थित है। घग्गर नदी को सरस्वती नदी भी कहा जाता है। पूर्व हड़प्पा के साक्ष्य मिले हैं। हड़प्पा काल के पहले जो प्राचीन काल है, उत्तरोत्तर प्राचीन काल, उसका उसका भी साक्ष्य यहाँ पर मिला हुआ है। कालीबंगन से तात्पर्य काली चूड़ी से है। यहाँ हल का चिन्ह मिला है, हल के चिन्ह का निशान मिला हुआ है। अग्नि स्तंभ वाले चबूतरे भी मिले हैं। लोथल अहमदाबाद जिले में कैम्बे की खाड़ी के तट में सरगवल नामक स्थान में ये लोथल स्थित है, जहाँ से आपका नर्मदा नदी की जो मुहाना है, यही लोथल के लोथल से ही गुजर कर जो है वो अरब महासागर में पहुंचती है, गिरती है। यहाँ पर पक्के ईंटों का बना हुआ विशाल आकार का एक घेरा है, जहाँ गोदीबाड़ा या डाक डाक यार्ड बताया गया है। समुद्री व्यापार के लिए सीमा चौकी के लिए महत्वपूर्ण रहा होगा। लोथल में दुर्ग और आवासीय नगर अलग अलग थे, अलग अलग नहीं थे, एक साथ हुआ करते थे। एक बर्तन के टुकड़े पर लगा हुआ चावल मिला है, अग्निस्तंभ मिला है। कुछ विधि विधान के भी स्थान माना गया है। मृद भांड पर पंचतंत्र की कहानी भी यहाँ पर मिलता है, जिसके अंतर्गत चालाक लोमड़ी का रूपांकन किया गया है, ऐसा चिन्हांकित होता है। चहुदड़े मोहनजोदड़ो से 130 किलोमीटर के दूरी पर एनजी मजुमदार ने उत्खनन किया था। किलेबंदी के साक्ष्य नहीं मिलते यहाँ पर। औद्योगिक केंद्र माना जाता है, ये क्वेश्चन पूछा जाता है। चहुदड़ों को औद्योगिक केंद्र माना जाता है। मणिकारी मुहर बनाने या भार माप के बटखरे, मतलब जो बाट है, बनाने का काम होता था। चौदड़े जरूर एक प्रश्न पूछा जाता है। लोथल के बारे में पूछा जाता है। समुद्री व्यापार के लिए बहुत फेमस है। बनावली जो हिसार में मिट्टी का एक खिलौना हल मिला हुआ है। धौलावीरा गुजरात के कच्छ में स्थित है। जल प्रबंध प्रणाली महत्वपूर्ण है यहाँ के लिए। वर्षा के पानी को एकत्रित करने के लिए टैंक का निर्माण किया गया था। ये आधुनिक जो हम कह सकते हैं कि जो हमारी जो सिंधु घाटी सभ्यता का आधुनिक समय की ये खोज है।
टैंक का निर्माण किया गया था वहाँ पर, घोड़े की कलाकृतियाँ दिखती है, पत्थरों पर पालिश लगा हुआ है, सैंधव लिपि के दस अक्षर मिले हैं जो चित्र के माध्यम से है, जिसे अभी तक पढ़ा नहीं गया है। फिर उसके बाद में सुतगा डोर में देखेंगे एक बंदरगाह नगर है ये। साथ ही साथ उन्नीस सौ बासठ में डेल्स ने यहाँ दुर्ग बंदरगाह के बारे में सर्वेक्षण किया। फिर उसके बाद में पत्थर के भवन, मनका निर्माण, घोड़े की हड्डियाँ, ये सुतकोटरा में ये साक्ष्य प्राप्त होता है। और आगे देखते हैं कि रंगपुर गुजरात के सौराष्ट्र क्षेत्र में ये स्थित है, जहाँ पर धान की भूसी मिला हुआ है। बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको आपको समझना है। रंगपुर के बारे में कई बार क्वेश्चन पूछा गया है। गुजरात के सौराष्ट्र क्षेत्र में धान की भूसी पाई जाती है। इसके बाद देखेंगे कितने नदी हैं, नदियों के बारे में हम यहाँ पर मैप के माध्यम से नेक्स्ट वीडियो में हम उसको प्रस्तुत करेंगे। धन्यवाद। जय भारत, जय हिंद। Thank you.